इंदुत, इसलाम, यहूदियत और इसायत, आज के समय में पूरी दुनिया के 70% लोग इन चार विचारधाराओं के अनियाई हैं और उपरी तोर पर इन चारों में हमें कोई तालमिल दिखाई नहीं देता बल्कि चारों की परंपराएं, मानिताएं और तौर तरीके एक दूसरे से बिल्कुल अलग दिखाई देती हैं लेकिन मैं कहूं कि इन चारों विचारधाराओं के उत्पत्ती का उत्गम एक ही है तो शायद आप यकीन ना कर पाएं चलिए इस विशय पर एक तार्किक विशलेशन करते हैं बात शुरू करते हैं इसाईयों और यहूदियों के अबराहम से जिनने मुसल्मान इबराहिम कहते हैं इसा से कईब 2000 वर्स पूरू मेसोपटामिया के हराम नमकिस्थान में जन्मे अबराहम अपनी जवानी में हराम शहर से पलायन को मजबूर हुए और वहां से कानान चले गए उन्होंने स्वात की रहने वाली सारा से विवाह किया हाजरा उनकी दूसरी पत्मी थी इन दोनों से उन्हें कई संताने हुई इस हाक, इस्माइल, जिम्रान, जिक्षान, मिदान और सुआ, इबराहिम के पोते याकोग थे जिनका एक नाम इजराइल भी था इन्हीं का एक पुत्र था जिसका नाम था यजूदा या यहूदा इसी यजूदा की संतानों को आगे भी कई निर्वासनों का सामना करना पड़ा और आगे चलकर यजूदा की संताने ही यहूदी कहलाई पांसो वर्सों के कई निर्वासनों के बाद आखिरकार इजराइल की ये संताने यहूदी के रूप में येरुसलम के आसपास बसने मे काम्याब हुई और उस इस्थान को उन्होंने इस्राइल का नाम दिया लेकिन जल्द ही उनका यह पवित्र इस्थान फराओ बादसा रामसिस दृतिये ने कबजा लिया और यहूदी फराओं के गुलाम हो गया फिर करीब पंद्रह सो इसा पूर्व में इही की जाती से मोजि अबराहम या इबराहिम ही भारत के पौरानिक ब्रह्मा कैसे हो सकते हैं भारत के अनेकों पौरानिक ग्रंथों में वन्नित ब्रह्मा को चारों वेदों का रचीता कहा जाता है और वेदों की रिचाये बताती हैं कि आरे बाहर से आए जवाहर लाल नहरू ने अपनी किताब Discovery of India में यह साबित किया है कि आरे बाहर से आए महापंडित राहुल सांकृतियान ने अपनी किताब वोलगा टु गंगा में भी यह साबित किया है कि आरे बाहर से आए बाल गंगा धर तिलक से लेकर भारत के आने को विद्वानों ने यह साबित किया है कि आरे बाहर से आए इतिहास के अनुसार आरे इरान से भारत में करीब 1800 इसापूर में आए उस समय भारत में सिंधू घाटी सब्यता का काल था अब सवाल यह है कि आरे का यहूदियों से क्या सम्मंद है असल में अबराहम के दोर से ही उनकी संतानों को निर्वासन और पलायन के लंबे दोर से गुजरना पता यहूदियों की उत्पत्ति के उथल पुथल भरे इसी सुरुवाती दोर में अबराहम की संतानों के कई छोटे बड़े दल इधर से उधर अनेको इस्थानों पर जावसे इनी में से एक दल थोड़े समय के लिए इरान में वसा इरान का प्राशीन नाम आर्यन ही है सवाल अब भी वही है कि ब्रहमा ही अबराहम है इसका प्रमान क्या है असल में जिन्हें इसाई, यहूदी और मुसल्मान अबराहम या इबराहिम कहते हैं उनका नाम अबराहम नहीं बलकि ब्रहम था अरव और इसराइली संस्कृतियों में मामूली भासाई अंतर के कारण ब्रहम अबराहम हो गए क्यूंकि अर्भी संस्कृति में किसी व्यक्ति विसेश को सम्मान देने के लिए उसके नाम के आगे अलिफ का आ जोड़ दिया जाता है इसलिए ब्रहम के नाम के साथ आ जोड़ देने से वे ब्रहम से अबराहम हो गए एक उदाहरन से समझेए महांदार्शनिक सुक्राग के सिस्सिफ और अरस्तु के गुरू प्लेटो को अर्भी संस्कृति में अफ्लातून कहते हैं प्लेटो और अफ्लातून दोनों नामों में तो कोई समानता दिखाई नहीं देती प्लेटो और अफ्लातून दोनों एक ही व्यक्ति है असल में प्लेटो को अर्भी में बोलेंगे तो होगा फ्लेटो क्यूंकि अर्भी भासा में पा और टा जैसे शब्दों का आस्तित ही नहीं है अर्भी में पा को फा और टा को ता बोला जाता है इसलिए प्लेटो वहां की भासा में प्लेटो हो गए और नाम के आगे सम्मान पूर्वक अलिफ का आ भी जोड़ देने से अफलातून हो गए इसी तरह आरियों के ब्राहम ही आगे चलकर अरभ यूरोपियन संस्क्रिती में अबराहम या इबराहम कहला है और यही ब्राहम ब्रहमा हो गए कुछ और सुबूत देखिए लोगों के नाम के साथ उनके इस्थान का नाम भी जोड़ने की परंपरा कई संस्क्रितियों में रही है और आज भी है यहूदी इसाई और मुसल्मानों की मान्यताओं के अनुसार अबराहम की पत्नी का नाम सारा था और वह स्वात घाटी की रहने वाली थी इस तरह अबराहम की पत्नी का नाम सारस्वाती हो जाता है और ब्रहमा की पत्नी का नाम भी सरस्वती है अर्थात सारस्वाती अबराहम को मानने वाले यहूदी इसाई और मुसल्मानों की मान्यताओं के अनुसार वे तीनों ही बुद्ध परस्ती अर्थात वर्शिपिंग ओफ थिंग्स को गलत मानते हैं इसे अबराहम को मिले इश्वर के आदेश से जोडते हैं इधर ब्रह्मा की पूजा भी अवैध है उसकर में एकमात्र ब्रह्मा मंदिर में भी ब्रह्मा की पूजा नहीं होती इसके पीछे कहानी जो भी गड़ी गई हो लेकिन सच्चाई यही है कि अबराहम या इबराहिम की तरह ब्रह्मा की भी परस्ती नहीं होती अर्थात पूजा नहीं होती सफेद दाढ़ी में दर्शाय गए ब्रह्मा कमल के फूर पर विराजमान है अबराहम और इबराहिम को भी कमल पसंद है इसी वज़ा से यहूदियों के सभी गिर्जा घरों में कमल की आकरिती देखने को मिलती है इसाईयों के चर्श में दर्शाय गए स्वर्व की पैंटिंग में भी कमल की आकरिती उकेरी जाती है और मुस्लिम साश को द्वारा निर्मित भव इमारतों में भी कमल की आकरिती देखने को मिलती है भारतिय संदर्व में ब्रह्मा जी का चित्रन सफेद दाड़ी के साथ दिखाई देता है जो इसाई और यहूदियों की संस्कृतियों के अबराहम के चित्रन से बिलकुल मेल खाता है यह सभी बाते मिलकर यह दर्शाती हैं कि आज परस्पर और एक दूसरे के विरुध दिखाई देने वाली सभी संस्कृतियों के ताथ आपस में कहीं न कहीं जुड़े हुए जिन्होंने समय के अंत्राल में विभिन धर्मों